Hello everyone, welcome to Wi-Fi Study which is part of an academic group दोस्तों, आज की इस quiz में हम देखने वाले हैं कुछ और important question जो की सभी exams के point of is important है SSE, Railway Group D, NTPCCP2, सभी exams के लिए तो please पूराइंट तक देखेगा, इसमें 20-25 question होने वाले हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आए, तो please like करके अपने सभी दोस्तों के साथ में भी जरूर सेयर करिएगा और अगर आपने अभी तक टेलिग्राम ग्रूप जोईन नहीं किया है तो सौरब मलिक ओफिशल नामसे एक नया टेलिग्राम ग्रूप बनाया है मैंने जिस पर आपको 5000 MCQs की जो स्रीज है उसकी PDF मिल जाएगी साथी साथ अनेकेडमी की सभी फिरी क्लासिस की भी आपको वीडियो के लिंक मिल जाएगे जो की दिन में ठाई बजे और रात में ग्यारा बजे होती है और इसके लाबा यूटूब की सभी वीडियो के बिलिंक आपको यहाँ पर मिल जाते है यानि कि और जितने भी अपडेट होते हैं दोस्तों सबसे पहले आपको टेलिग्राम पर प्रोवाइड करा दी जाते है तो फटाफट से टेलिग्राम को जरूर जॉइन कर लीजेगा बाकी Unacademy Plus अगर आपने जॉइन नहीं किया है तो फटाफट जॉइन कर लीजे क्योंकि Unacademy Plus पर आपको लाइब किलासेज मिलती है तो यूज करेंगे code study 10 अन अकेडमी की सभी categories में दोस्तो आप combat में enroll कर सकते हैं जो कि 23 जनवरी को है इसमें अच्छा खासा price भी आप win कर सकते हैं और इसमें enroll करने के लिए code use करने study 10 लिंक नीचे description box में मिल जाएगा सफलतब 26 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है जो कि SSE CGL CHSL 2021 के लिए important है और इसमें enroll करने के लिए आप लोगों को दोस्तो study 10 core apply करना है और इसमें 24 मत का जो subscription हो 325 पर मत और 12 मत का subscription 542 पर मत आपको मिल जाता है बाकि सारे test free of cost है इनमें आप enroll कर सकते हैं SSE category में जाके देख सकते हैं और core use करना study 10 चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को प्लीज पुरा end तक चरूर देखेगा दोस्तो आज की वीडियो का पहला question है UNICEF का गठन किस वर्स में हुआ था अगर आपको question का answer पता है तो नीचे comment box में बताते रहेगा देखी UNICEF जिसको United Nations Childs Emergency Fund के नाम से जाना जाता है और इसका गठन हुआता दोस्तो 1946 UNICEF यानि की संयुक्त रास्टे बाल आपात कालीन कोस एक संयुक्त रास्टे एजंसी है तो दुनिया भर में बच्चों को मानवे और विकास आत्मक साहिता परदान करने के लिए जिम्मेदार है 192 देशों और छेत्रों में उपस्थित के साथ एजंसी दुनिया में सबसे व्यापक और पहचाने योग्य समाजिक कल्यानकारी संगठन में से एक है तो यह पॉइंट भे आप लोग दोस्तों ऊनिकेफ के बारे में नौड कर सकते हैं कोशन आता है नेक्स्ट लेटराइट मिठी में ऐ खालीस्तान सम्रद होता है तो लेटराइट मिठी जो दोस्तों होती है अपकी यह आइरन से सम्रद होती है तो राइट आंसर इस ओप्शन भी यह आप लोग को यादख रहा है लेट राइट मिट्टी की परत जो आइरन ओक्साइड से भरपूर होती है और जोरदार ओक्सीकरण और लीचिंग इस्तिति के तहत अपक्स की एक विशिस्थ विदायका से प्राप्त होती है तो ये भी आप लोग यादख सकते है कोशन आता है निमलेकित में से कौन सा सासक चोल मंस का था या है तो देखे इसमें से अगर मैं बात करूँ राजराजा फरस्ट इस कोशन का दोस्तो राइट आंसर हो जाएगा ये आप लोगों को यादखना है ठीक है चलिए अगला कोशन आता है EEG का उपियोग खालिस्थान को मापने के लिए किया जाता है तो EEG को दोस्तो मापने के लिए किया जाता है मस्तिक्स का कारिय पत्ति यानि की ब्रेन फंक्शनिंग इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा ये आप लोग याद रख सकते हैं तंजाबूर, सहर और वहाँ निसामबूस दिनी के मंदिर के भी निर्माण के लिए निमलकित सासकों में से किसे सरे दिया जाता है तो इस question का right answer हो जाएगा विजाले यानि की option A आपका right answer हो जाएगा निमलकित में से कौन सा जल में घुलंसील विटामिन है तो जल में घुलंसील विटामिन की अगर मैं बात करो दोस्तों तो विटामिन B and C यहाँ पे right answer हो जाएगा पानी में घुलंसील विटामिन दोस्तों विटामिन C विटामिन B and C है ठीक है कोशन है आपका दक्सिन भारत की परसिद तिर्थिस्थल तिरूतनी में से कौन सी नदी बैती है तो ये बैती आपकी देखे यहाँ पर अगर मैं बात करूँ नंदी नदी दक्सिन भारत की परसिद तिर्थिस्थल से होकर बैती है और यहाँ पर right answer हो जगा तमिलाडू में इस्थित है दोस्तों यह यानि कि right answer is नंदी चंद्यान 2nd का वजन कितना है तो चंद्यान 2nd का वजन दोस्तों 2379 kg है इस question का right answer option C हो जाएगा निन्वे से कौन सा दर्रा लद्दाग परवत सरंकला पर इस्थित है तो right answer हो जगा खारदूं लादर्रा यानि कि option D is the right answer कोशन है सरावती नदी पर इस्थित जर्ना है जों जर्ना करना तक यानि कि option हो जएगा D right answer कोशन है पंडित बिर्जु माराज के इस्थेत्र के परतिश्थित व्यक्ति है तो पंडित बिर्जु माराज किस्थेत्र के परतिश्थित व्यक्ति है तो classical dance के यानि कि option आपका याँ पे C right answer हो जगा ठीक है निमलकित में से किस सवेदानिक संसोधन अधीनयम ने किसी व्यक्ति के लिए दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बराना संभव बनाया है तो इस question का right answer हो जाएगा 7th constitutional amendment act यानि कि option आपका A right answer हो जाएगा question है चीने में दुनिया का सबसे लंबा मानव निर्मित जल्मार्ग है चीन में दोस्तो चीन में दुनिया का सबसे लंबा मानव निर्मित जल्मार्ग कोन सा है तो इस question का right answer हो जाएगा grand canal यानि कि option D right answer हो जाएगा कोशन एनिमलिकेत में से किस चितर कला, सेली, को, मिथाली, कला के नाम से भी जाना जाता है तो ये आपका मदूबनी दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा कोशन है संकर जो आठवी सदाब्दी में केरल में पैदा हुए सबसे परवाबसाली दरसनकों में से एक थे वे एक समर्थक थे किसके तो ये समर्थक थे दोस्तों बिल्कुल सही है एद्वेत के मार्ग यानि की ऑप्शन हो जाएगा सी रेट आंसर निमलिकेत में से किने भारत के प्लाग मेन के रूप में जाना जाता है तो इस कोशन का राइट आंसर दोस्तों रीपू दमन बेवली इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा ये आप लोगों को याद रखना है 1955 में एक समीती थी जिसे करवे समीती कहा जाता है दोस्तों ये किस से सम्बंदित थी तो इस question का right answer होने वाला है ग्राम तथा लध्दू उद्योग्यों के विकास से तो ये आप लोगों को याद अखना है वही question आ रहा है आपका कच्छी गोडी 29 राज्ये से संबंदित है ये दोस्तों आपका राजिस्थान राज्य से संबंदित है तो इस question का right answer option भी होने वाला है question एक इस देश की जनसंख्या विश्यसग्यों का कहना है कि भारत जल्द ही दुनिया की सर्वदिक आबादी वाला देश बन सकता है तो ये कहना दोस्तों चाइना का है तो इस question का right answer option ए हो जाएगा किस नदी को सिंगी खबन के नाम से जाना जाता है तो ये इंडस नदी को सिंगी खबन के नाम से जाना जाता है कोशन है निमलिकित में से कौन सा रास्टे उध्धान पूर्वी हिमालिय उप छेत्र में सबसे बड़ा संदक्सित छेत्र है तो इस कोशन का राइट आंसर क्या होजेगा नाम दफार रास्टे उध्धान यानि की ओप्षन डी इस दा राइट आंसर कोशन आता है चत्र बुझ परियोजना की योजना भुध लंबाई क्या है तो इस कोशन का राइट आंसर बतेगा फाइब थाउजन इननेट फोर्टी सिक्स किलोमेटर या आप लोगों को याद अखने है दिल्ली सल्तनत की समय में बंधगानों से क्या तातपरिय था तो बंदगान से दोस्तों पे जो ताद पर यह था वहे यह था कि सेन्य सेवाओं के लिए क्रे किये गए विशेजदास यानि कि Special Slaves Purchases for Military Services तो यह आप लोग या दख सकते हैं Quesion है निमलकित में से किस दिवस को राष्टे उर्जा संदक्षन दिवस के रूप में मनाया जाता है तो यह मनाया जाता है दोस्तों 14 दिसंबर को यानि कि Option D रेट आंसर हो जाएगा Quesion है निमलकित में से कौन टेफलोन का एक लख है तो इस question का सही answer हो जाएगा option B देखे ये pdf continue रहेगी next वाली पर हम चलते हैं और प्लीज आप इन सभी वीडियो को देखते रही है लाइक करते रही है टेलिग्राम को जोईन कर लीजिए 5000 question कराने का मेरा target है कुछ question मैं YouTube पर कराऊँगा कुछ unacademy की special classes के थुरू आपको कराने वाला हूँ ठीक है चलिए और देखे गाईज एक बहुत ही अच्छा feature जो की unacademy पर आपको मिल जाता है जहां पे आप report कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो की studies related नहीं था तो आप उसको report करके अपना prize win कर सकते हैं ठीक है नीचे ही description box में आपको एक form मिल जाएगा जिसमें आप ये चीजे भेज के और जो सबसे पहले भेजेगा उसको prize मिलेगा ठीक है वाकि thank you so much guys चैनल को subscribe कर लिजेगा पीडिया भी आप डाउनलोड कर सकते हैं बैल आइकन को on रखिए और वीडियो को like और share करना भूलिएगा ठीक है और देखिए unacademy पर मेरी दो special classes हो रही है इसके बारे में मैं बता देता हूँ एक तो दिन में होती है दोस्तो धाई बजे ठीक है और एक होती है रात को 11 बजे दोनों ही important है और दोनों classes को आप कैसे देख पाऊगे नीचे description box में मेरी profile का link आपको मिल जाएगा unacademy profile का link उस पे click करना है follow कर लेना है और follow करते ही आपके पास notifications आने start हो जाए हो जाएंगे ठीक है तो चले मिलते है next class में